Tikamgarh के लोग शहर की सड़कों पर चलने से खौफ खा रहे हैं। इसकी वजह है गुंडे और बदमाशों का आतंक नहीं, बल्कि सड़कों पर बेतहाशा घूम रहे सांडों का खौफ है। ये मत वाले सांड कभी चौराहों पर जमावड़ा लगा देते हैं तो कभी सड़कों पर दौड़ लगाने लग जाते हैं। इन घटनाओं के चलते सैकड़ों लोग घायल हो चुके हैं। सांडों के इस रवैये से ट्रैफिक भी प्रभावित हो रही है। स्थानीय लोगों का आरोप है कि प्रशासन की ओर से आवारा सांडों के आतंक को लेकर कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। समस्या जस की तस बनी हुई है। इसके साथ ही जिला प्रशासन पर ठीकरा फोड़ते हुए नगर पालिका अध्यक्ष का कहना है कि अगर जिला प्रशासन उन्हें जमीन अलॉट करवा देगा तो वो आवारा सांडों को विस्थापित कर देंगे।
Tikamgarh शहर में सांडों के आतंक से लोग परेशान हैं, पर आए दिन लोग चोटल होते हैं। राह चलते लोगों से कहाँ सांडों से टक्कर होती है और यह सांड बीच बाजार में लड़ते हैं। आप देख भी सकते हैं किस तरह ये सांड बीच बाजार में रोड पर बैठे हैं, इससे ट्रैफिक जाम भी होता है और आए दिन इनसे दुर्घटनाएं होती हैं। यदि Tikamgarh शहर की बात की जाए तो यहाँ पर सौ से ऊपर ऐसे लोग हैं जो इन सांडों से चोटिल हुए हैं, जिनका किसी का हाथ टूटा है, किसी का पैर टूटा है, किसी का सर फूटा है और इनके लगातार बीच बाजार में मल्लयुद्ध, कई बार मल्लयुद्ध होते हैं, जिससे लोगों के वाहन भी फूटते हैं और लोग भी फूटते हैं। तो यहाँ के लोगों ने कई बार शिकायत भी की नगरीय प्रशासन से, लेकिन इसके बाद भी नगरीय प्रशासन के द्वारा कोई आज तक कार्रवाई नहीं की गई, ना ही सांडों को बाजारों से कहीं और संरक्षित किया गया है, जिससे आए दिन दुर्घटनाएं घटित हो रही हैं और लोग इससे पीड़ित हो रहे हैं। कुल कहा जाए इसमें जब नगरीय प्रशासन है, नगरीय प्रशासन अपनी जिम्मेदारियों से बच रहा है और वहीं जिला प्रशासन भी अपनी जिम्मेदारियों से बच रहा है। कई बार तो ये भी देखा जाता है जब ये सांड बीच बाजार में लड़ते हैं तो घंटों घंटों ट्रैफिक जाम रहता है और लोग अपनी जान बचाने के लिए बाजार से भागते हैं और जो लोग इनकी चपेट में आते हैं उनके हाथ पैर टूटते हैं। लेकिन इसके बाद भी आज प्रशासन और नगरीय प्रशासन इन सांडों को व्यवस्थित करने में कोई कदम नहीं उठा रहा है। यहाँ के लोग काफ़ी परेशान हैं और इन सांडों से भयभीत हैं और घर से निकलने के बाद यह लोग अपने आप को बाजार में निकलने से सुरक्षित महसूस नहीं करते हैं। Surya Prakash Goswami, NDTV news.
हमारा शहर सांडों का शहर बन चुका है। नगरीय प्रशासन का इसकी ओर बिल्कुल ध्यान नहीं है। हम सुबह से लेकर शाम तक का जहाँ भी निकले सांड ही सांड दिखते हैं। आए दिन इन्हों की लड़ाइयाँ होती हैं, जिससे कोई ना कोई दुर्घटना होती रहती है। अभी कुछ दिन पहले, दो दिन पहले लुकमान चौराहे पर भी घटना हुई, जिसमें लोग घायल हुए, लोगों की गाड़ियों को नुकसान हुआ, हताहत हुए। अगर नगरीय प्रशासन इस ओर ध्यान नहीं देगा तो आगे चलकर कोई बहुत बड़ी हानि हो सकती है।
सांडों का आतंक वाकई में है। मुख्य नगर पालिका अधिकारी से मैं कई बार लिखत में दे चुका हूँ, कई बार मेरी चर्चा भी हो चुकी है। तो हाँ, वहाँ पर सर जी मैं आज करा पकड़वाती हूँ, कल पकड़वाती हूँ। इसका शहर में ढोरों का बहुत ज़्यादा आतंक है। मुख्य नगर पालिका अधिकारी द्वारा शहर में कोई विकास नहीं हुआ है, ना कोई विकास करने के मूड में है वो। केवल कुर्सी में बैठकर कमीशन खोरी करना चाहती हैं वो।
आए दिन सांडों के लड़ने से कोई ना कोई क्षतिग्रस्त होता रहता है। किसी के पैरों में फ्रैक्चर हो जाते हैं तो किसी के हाथ टूट जाते हैं। आवारा पशु की रोकथाम के लिए जो आवाज़ अब तक उठती रही है, नगर पालिका खास तौर से इसमें दोषी मानी जा सकती है। नगर पालिका में आज तक कभी कर्मचारियों द्वारा इस तरह की कोई ठोस मुहिम नहीं चलाई गई, जिसके कारण इस शहर को आवारा पशुओं से मुक्त किया जा सके। आवारा पशु चौराहों पे, बाज़ारों में, यहाँ के जो मुख्य इलाके हैं जैसे नजाई मंडी है, कटरा बाज़ार है, स्टेट बैंक है, गांधी चौराहा है, सभी जगह अस्पताल चौराहा है, जहाँ भी आप देखेंगे रात्रि में इतने बड़ी संख्या में आवारा पशु खड़े हो जाते हैं कि लोगों का निकलना मुश्किल हो जाता है।
लेटर दिया था कलेक्टर साहब को और अभी हम आगामी अपनी परिषद की मीटिंग में मांग रख रहे हैं पूरी परिषद के साथ साथ कि 100 एकड़ जमीन वहां पर केवल गौशाला के लिए निश्चय की जाए और इतनी ही जमीन मुक्तिधाम के लिए और कब्रिस्तान के लिए, तो ये जमीन हो गई 300 एकड़। गायें बराबर सुरक्षित भी रहेंगी, गायें भूखी भी नहीं रहेंगी, उनकी बराबर सेवा हो। और जो हमारे यहाँ जो बेरोजगार लोग हैं उन लोगों को वहाँ पे काम दिया जाएगा कि आप बढ़िया से काम करिए, बढ़िया से गौ की सेवा करिए और नगर पालिका से आप उसकी सैलरी लीजिए और सरकार की जो योजना है वो नगर पालिका से अटैच कराएंगे।
सांडों को व्यवस्थित कराने के लिए नगर पालिका की टीम लगाई गई है और काऊ कैचर के माध्यम से उनको पकड़कर जो नज़दीकी गौशाला है, जो दयोदय गौशाला के नाम से जानी जाती है, वहाँ पर सांडों के लिए एक अलग से शेड बनाया गया है और वहाँ हम भेज रहे हैं उनको।